हेलो फ्रेंड्स, मैं आनंद सर आप सबका सेल्फ गाइड स्टडी सेंटर में स्वागत करता हूं। आज मैं आप सबको उत्तर प्रदेश में जो भर्ती आने वाली है, बहुत ही बम्पर भर्ती आने वाली है, वो है नौ हज़ार इकतीस पदों पर भर्ती होगी, जो कि पंचायती राज विभाग में भर्ती होगी। पंचायत सहायक और कंप्यूटर ऑपरेटर, अकाउंटेंट तथा जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए होगी। और आइए चलिए देखते हैं इनकी क्या योग्यता है और सैलरी कितनी है। तो चलिए देखते हैं कि भर्ती क्या है, ये पूरी सच्चाई। तो यहाँ देखिए, एक न्यूज़ में आया है कि पंचायती राज विभाग में नौ हज़ार इकतीस पदों पर होगी भर्ती। तो इसमें देखिए कि नीति तय, आउटसोर्सिंग से रखे जाएंगे कर्मी, निकाय चुनाव के बाद बढ़ेगी प्रक्रिया। मतलब ये जो चुनाव होने वाली है उसके बाद से इसकी प्रक्रिया स्टार्ट कर दी जाएगी। और इसमें ये सब पद हैं, यहाँ पर देख लीजिए, पद का नाम दिया हुआ है पंचायत सहायक, कंप्यूटर ऑपरेटर। और देखिए पहले इससे पहले देखते हैं क्या न्यूज़ है। तो न्यूज़ यहाँ पर देख लेते हैं, थोड़ा जूम कर लेते हैं। हाँ देखिए यहाँ पर प्रदेश सरकार ने चौदहवें वित्त आयोग की संस्तुतियों के अंतर्गत पंचायती राज विभाग में नौ हज़ार इकतीस पदों पर भर्ती को मंजूरी दे दी। और इनमें पंचायत सहायक, कंप्यूटर ऑपरेटर, लेखाकार व अवर अभियंता, मतलब कि जूनियर इंजीनियर सिविल ट्रेड के होने चाहिए पद शामिल है। और इन सभी पदों पर आउटसोर्सिंग से नियुक्तियां होगी, आउटसोर्सिंग से नियुक्तियां होंगी। और इसके बाद देखिए क्या है, निकाय चुनाव के बाद भर्ती प्रक्रिया में तेजी आने की उम्मीद है। और जैसे चुनाव हो जाता है तो भर्ती प्रक्रिया तुरंत स्टार्ट कर दी जाएगी। और इसमें देखिए क्या है, केंद्र सरकार ने चौदहवें वित्त आयोग की संस्तुतियों में बुनियादी अनुदान की धनराशि का दस प्रतिशत हिस्सा तकनीकी व प्रशासनिक मद के लिए तय किया है। और इसमें न्याय पंचायत व खंड स्तर पर मानव संसाधन की व्यवस्था आउटसोर्सिंग के माध्यम से करने की व्यवस्था की गई है। मतलब जो भी इस ये भर्ती होगी वो आउटसोर्सिंग के माध्यम से भर्ती की जाएगी। और इसमें देखिए यह है कि हर ग्राम पंचायत के दस प्रतिशत तकनीकी तकनीकी व प्रशासनिक मद की रकम में से वित्तीय वर्ष दो हज़ार सत्रह और अठारह के लिए तैंतीस फीसदी रकम खंड स्तर पर विभिन्न कार्यों में रखी जाएगी। मतलब कि जो भी ये भर्ती होगी उसमें तैंतीस फीसदी की रकम जो है वो खंड स्तर पर रखी जाएगी। और इसी पैसे से मानव संसाधन की उपलब्धता, सहायक सामग्री की व्यवस्था की जाएगी। और यही जो पैसा है इसी के माध्यम से सारा सामग्री की उपलब्ध कराई जाएगी। और इसके बाद देखिए देखते हैं, विशेष सचिव पंचायती राज जितेंद्र बहादुर सिंह ने पंचायत सहायक के उनचास सौ छब्बीस पदों और कंप्यूटर ऑपरेटर के सोलह सौ बयालीस और लेखाकार के आठ सौ इक्कीस व अवर अभियंता जो कि जूनियर इंजीनियर सिविल के सोलह सौ बयालीस पदों पर आउटसोर्सिंग आउटसोर्सिंग से भर्ती की नीति पंचायत राज निदेशक को भेज दी गई है। और पंचायती सहायक की नियुक्ति कई पंचायतों के समूह पर होगी। और इसमें देखिए क्या है, कंप्यूटर ऑपरेटर, अकाउंटेंट व जूनियर इंजीनियर सिविल के पद क्षेत्र पंचायत के लिए हैं और इन कर्मचारियों की जिम्मेदारी भी तय कर दी जाएगी। मतलब कि इसमें यह हुआ कि जो भी भर्ती की जाएगी वो सारे आउटसोर्सिंग के माध्यम से की जाएगी। और देखते हैं इसमें और क्या इंपॉर्टेंट बात है। और यहाँ पर देखिए सपा सरकार में रद्द हो गई थी भर्तियाँ। ये भर्तियाँ जो आई थी आने वाली है वो सपा सरकार में ही आने वाली थी। यहाँ पर देखिए न्यूज में दिया हुआ है, अखिलेश यादव सरकार ने यह भर्ती शुरू हुई थी, लेकिन आउटसोर्सिंग एजेंसियों के चयन व उनकी मनमानी से प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पाई और बाद में यह प्रक्रिया रद्द करनी पड़ी। और ये योगी सरकार ने इस प्रक्रिया को नए सिरे से शुरू कर की है और इसके लिए नीति बना दी है। और जो कि अगले चुनाव अभी दो हज़ार उन्नीस में चुनाव जैसे ही खत्म होगा और ये ये भर्ती स्टार्ट कर दी जाएगी। और इसमें देखिए क्या है, विज्ञापन में बताएंगे कि सरकारी नौकरी नहीं है, चूँकि इस आउटसोर्सिंग पर भर्ती किया जा रहा है इसलिए ये सरकारी नौकरी नहीं है। सरकार ने विज्ञापन में यह स्पष्ट करने का फैसला किया है कि यह सेवा राज्य या केंद्र सरकार के रिक्तियों के सापेक्ष नहीं है और न ही सरकारी नौकरी है। भविष्य में इसके राज्य या केंद्र राज्य सरकार के केंद्र सरकार के अधीन आने की संभावना भी नहीं है। तो ये कुल मिलाकर आउटसोर्सिंग पर भर्ती की जाएगी। और यहाँ पर देखिए इसके पद और सैलरी देख लेते हैं कितना है। पंचायत सहायक की जो पदों की संख्या है वो उनचास सौ छब्बीस पदों के लिए भर्ती की जाएगी, जिनकी सैलरी आठ हज़ार रुपये प्रति माह होगी। और कंप्यूटर ऑपरेटर की जो भर्ती होगी वो सोलह सौ बयालीस पदों के लिए होगी और जिनकी सैलरी नौ हज़ार रुपये प्रति माह होगी। और इसके बाद देखते हैं अकाउंटेंट जो लेखाकार की लेखाकार की भर्ती होगी आठ सौ इक्कीस पदों के लिए होगी, पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी होगी उसकी। और इसके बाद जूनियर इंजीनियर सिविल ट्रेड की जो होगी वो सोलह सौ बयालीस पदों की संख्या की होगी और जो कि बीस हज़ार रुपये प्रति माह होगी। इसके बाद देखते हैं योग्यता क्या होनी चाहिए। योग्यता जो है इसकी पंचायत सहायक डिप्लोमा सिविल, पंचायत सहायक के लिए डिप्लोमा सिविल मतलब सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होनी चाहिए जो और तीन वर्ष का अनुभव होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए तीन वर्ष का। और इसके बाद देखिए क्या है, कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए इंटरमीडिएट होना चाहिए और वह नाइलिट से ट्रिपल सी अथवा समकक्ष कंप्यूटर का तीन वर्ष का अनुभव भी होना चाहिए। और यहाँ देखिए दोनों में अनुभव मांगा है, पंचायत सहायक और कंप्यूटर ऑपरेटर में भी अनुभव मांगा है। इसके बाद देखिए अकाउंटेंट लेखाकार में बीकॉम व नाइलिट से ट्रिपल सी अथवा समकक्ष तीन वर्ष का अनुभव होना चाहिए। अकाउंटेंट लेखाकार के लिए भी तीन वर्ष का अनुभव मांगा गया है। तो अवर अभियंता सिविल इंजीनियर के लिए बीटेक सिविल इंजीनियरिंग से वह तीन वर्ष का अनुभव मांगा है, जिसमें डिप्लोमा सिविल व सात वर्ष का अनुभव भी मांगा है। जिसमें जो लोग बीटेक किया हुआ है उसके लिए तीन वर्ष का अनुभव है और जो डिप्लोमा किया हुआ है वो सात वर्ष का उसके लिए अनुभव मांगा गया है यहाँ पर। और इसके बाद चलिए, ये तो हुई यहाँ जो भर्ती आने वाली है पंचायती राज विभाग की, उसकी बात हो गई। और अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं इसी तरह के वीडियो आगे भी लाते रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद।